प्यारे भाई बहनों, आपको कोई भी व्यक्ति कुछ भी मानने को विवश नहीं कर सकता। अर्थात दूसरा व्यक्ति जो सोचता है वो अपनी सोच को आपके ऊपर थोप नहीं सकता। हाँ, आपको समझा मात्र सकता है। आप यदि ये मानते हैं कि ईश्वर है तो फिर ये आपकी अपनी मान्यता है कि ईश्वर है, और यदि आपका मानना यह है कि ईश्वर नहीं है तो फिर यह भी आपकी अपनी मान्यता है कि ईश्वर नहीं है। और यदि आप यह मानते हैं कि लख चौरासी योनियां होती हैं तो फिर लख चौरासी योनियां होती हैं, और यदि आप यह मानने वाले हैं लख चौरासी योनियां नहीं होती तो फिर आपके लिए लख चौरासी योनियां नहीं होती। आप यदि यह मानते हैं कि जीव का यानी जीवात्मा का पुनर्जन्म होता है तो फिर पुनर्जन्म सत्य है आपके लिए, और यदि आप यह मानते हैं कि जीवात्मा का कोई पुनर्जन्म नहीं होता तो फिर आपके लिए जीवात्मा का कोई पुनर्जन्म होता ही नहीं। पुनर्जन्म का सिद्धांत फिर आपके लिए बेकार है, व्यर्थ है। मतलब यहां कहने का यह है मेरा कि आपको कोई दूसरा व्यक्ति यदि कुछ भी समझाने का प्रयास करे, आपको कुछ मानने को विवश करे, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस बात को माने या ना माने। मानना आपका अपना व्यक्तिगत मामला है। मानना मन से संबंध है मानने का। मान लिया तो गंगा माँ है, और नहीं माना तो फिर बहता पानी ही है, इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। प्यारे भाइयों बहनों, मेरा ये अपना निजी मानना है कि लख चौरासी योनियां होती हैं और मैं लख चौरासी योनियों को चारों तरफ अपने देखता भी हूं। हाँ, यह बात अलग है कि मैं गिनकर लख चौरासी योनियों के नाम आपको नहीं बता सकता, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप भी मेरी तरह ये मानने लगें कि लख चौरासी योनियां होती हैं। आपको यह बात मानने के लिए अपने धर्म ग्रंथों को देखना चाहिए, उनमें पढ़ना चाहिए, ऋषि मुनियों की वाणियों को पढ़ना चाहिए, पीर पैगंबरों की वाणियों को पढ़ना चाहिए, और आज के समय में भी जो तमाम संस्थाएं चल रही हैं वो उस बारे में क्या कह रही हैं। परंतु मैं यहां आपको बिल्कुल भी ये फोर्स नहीं कर रहा हूं कि आप उनमें से किसी की बात को सच माने। यदि आप ये मानते हैं कि लख चौरासी योनियां होती हैं तो फिर मान लीजिए, और यदि आप नहीं मानते हैं तो फिर आपके हिसाब से भी चाहे कुछ भी धर्म ग्रंथों में लिखा रहे, कुछ भी गुरु पीर पैगंबर कहें, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप यदि ये मानते हैं कि लख चौरासी योनियां नहीं होती तो फिर लख चौरासी योनियां नहीं होती आपके लिए, मेरे लिए होती हैं, क्योंकि मैं तो लख चौरासी योनियों को मानता हूं। आप यदि ये मानते हैं कि आत्मा जैसी कोई चीज होती नहीं, तो फिर आत्मा जैसी कोई चीज नहीं होती आपके लिए, मेरे लिए होती है, क्योंकि मैं आत्मा को मानता हूं। आप यदि यह कहते हैं कि जीवात्मा जैसी कोई भी चीज नहीं होती, आपके लिए, आपके लिए नहीं होती, परंतु आप मुझे नहीं कह सकते, मुझ पर फोर्स नहीं डाल सकते इस बात के लिए, क्योंकि मैं तो मानता हूं कि जीवात्मा जैसी चीज होती है। और यदि आप यह मानते हैं कि हर योनि में एक ही आत्मा है, तो फिर एक ही आत्मा है, और मैं ऐसा मानता हूं। परंतु आप यदि ये मानते हैं कि हर प्राणी में अलग-अलग आत्माएं हैं, तो फिर आपके लिए अलग-अलग आत्माएं हैं, मेरे लिए नहीं है। मेरे लिए तो हर योनि में, हर प्राणी में एक ही आत्मा है। यह बात अलग है कि यदि आप यह मानते हैं कि हर प्राणी में, हर प्राणी में अलग-अलग जीवात्मा है, तो फिर सब में अलग-अलग जीवात्मा है। और मैं ऐसा मानता हूं कि सब में अलग-अलग जीवात्मा है और जीवात्मा ही अलग-अलग शरीरों में भ्रमण करता है। मैं ऐसा मानता हूं, क्योंकि मैं तो अधिकांश बे बातें मानता हूं जो या तो मेरे सतगुरु कहते हैं या फिर वेद, पुराण, उपनिषद आदि से निकल करके आती है। मैं इन बातों को पूरी तरह से मान्यता देता हूं और मैं इसे देखता भी हूं, क्योंकि मैंने सतगुरु की कृपा से ब्रह्म ज्ञान प्राप्त किया है। एक कमेंट देखिए आप, यह कमेंट तुषार हलपति जी का है। महात्मा जी धन निरंकार जी, दास का एक फ्रेंड है और एक दिन उस फ्रेंड से दास की परमात्मा पर चर्चा हो रही थी और उस चर्चा में लख चौरासी के ऊपर बात शुरू हो गई। उसका कहना है कि लख चौरासी जैसा कुछ है ही नहीं, इंसान को जीवन समाप्ति के बाद फिर से इंसान नहीं बनाया जाता है, मरने के बाद कोई पशु पक्षी नहीं बनता, और जो इंसानी जन्म इसी में इंसान पशु वाला जीवन जीता, बाकी कोई लख चौरासी है ही नहीं। और दास के पास इस बात की ज़्यादा जानकारी ना होने के कारण दास उस फ्रेंड से ज़्यादा बात नहीं कर सका। आप थोड़ा इस लख चौरासी चक्कर पर थोड़ा प्रकाश करने की कृपा करें। धन निरंकार जी। महापुरुषों जी, अगर आपके फ्रेंड ये कहते हैं कि लख चौरासी जैसा कुछ भी नहीं होता, तो फिर नहीं होता होगा ना उनके लिए, क्योंकि मैं और आप, हम सबको तो लख चौरासी दिखता है ना। ये कीड़े, ये मकोड़े, ये पशु, ये पक्षी, ये पेड़, ये पौधे, जलचर, नभचर, थलचर, ये जो दिखते हैं ना पेड़, क्या ये योनि नहीं है? पशु क्या योनि नहीं है? पक्षियों की क्या योनि नहीं है? और कीड़े मकोड़े क्या ये योनियां नहीं है? आप और हम इनकी गिनती नहीं कर सकते, क्योंकि हम ज्यादा से ज्यादा अगर गिन पाएंगे तो लाख, दो लाख, चार लाख तक ही गिन पाएंगे। इससे ज्यादा एक एक करके गिनना हमारी सामर्थ्य से बाहर है। परंतु चूंकि पुराणों में ऐसा लिखा है, पुराण पद्म पुराण में इसके बारे में विस्तार से चर्चा है, श्लोक भी है। अगर हम उनकी तरफ देखें तो जो हमारे ऋषि मुनि जो बहुत प्राचीन समय में इस काम को कर चुके हैं, एक एक योनि को गिन करके उन्होंने लिखा चौरासी लाख योनियां हैं। अब यदि आपके फ्रेंड इस बात को नहीं मानते तो मत मानने दीजिए ना, हम तो मानते हैं, क्योंकि हम अपने गुरु की बात मानते हैं, वो अपनी बात मानते हैं, हम अपने गुरु की बात मानते हैं। गुरु ने यदि कह दिया तो फिर हमारे लिए अलग चौरासी योनियां हैं, क्योंकि हम गुरु वाले हैं, वो गुरु वाले नहीं हैं। रही बात यह है कि इंसानी जीवन में ही पशु वाला जीवन इंसान जी लेता है, तो ऐसी सोच रखने वाले अकेले ये ही नहीं हैं, तमाम लोग हैं। और इसमें थोड़ा सच भी है, हालांकि पूरी तरह से सच तो नहीं है। इंसान का जीवन, इंसान का स्वभाव ही उसे पशु बनाता है, इंसान का स्वभाव ही उसे इंसान बनाता है, और इंसान का स्वभाव ही उसे देवताओं की श्रेणी में भी ले जाता है। इसमें कोई असत्य नहीं है। लेकिन मेरा मानना यह है कि केवल इस शरीर के माध्यम से व्यक्ति पशु, पक्षी अथवा अन्य योनियों के प्राणियों की तरह अपने जीवन को नहीं भोगता, बल्कि मेरा मानना यह है कि मैं, मैं जीव हूं, मैं ये शरीर जीव है और इस शरीर को चलाने वाला है आत्म, यानी जीव का आत्म, जिसे मिला करके हम जिस शब्द का इस्तेमाल करते हैं वह है जीवात्मा। और जीवात्मा इस शरीर को चलायमान रखता है आत्मा की शक्ति के कारण। चेतनता जब तक शरीर में रहती है तब तक शरीर हरकतें करता है, और तब तक कई बार वो पशुओं की तरह भी व्यवहार करता है, कई बार वो पक्षियों की तरह भी व्यवहार करता है, जानवरों की तरह भी व्यवहार करता है। लेकिन इसका तात्पर्य ये बिल्कुल भी नहीं है कि ये जो दूसरी योनियां हैं, पशु, पक्षी, कीड़े मकोड़े और जो दूसरे पेड़ पौधों आदि की, कि जीवात्मा को इनमें नहीं जाना पड़ता। मेरा मानना बिल्कुल स्पष्ट है कि जीवात्मा शरीरों की लगातार यात्रा कर रहा है। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णान्यानि संयाति नवानि देही। भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, जिस तरह से पुराने वस्त्र हो जाने पर मनुष्य उन पुराने वस्त्रों का त्याग करके नए वस्त्र धारण कर लेता है, ठीक उसी तरह से जीवात्मा एक शरीर के जीर्ण शीर्ण हो जाने पर उस शरीर का त्याग करके नए शरीर को धारण कर लेता है। वस्त्र खोल है शरीर को ढकने का। मनुष्य वस्त्र का त्याग करता है, शरीर का त्याग नहीं करता, सांसारिक दृष्टि से देखा जाए तो। और वस्त्र, वो वस्त्र कभी कॉटन के पहनता है, कभी किसी और तरह के वस्त्र पहनता है, कभी किसी और तरह के वस्त्र पहनता है, कभी कुर्ता पहनता है, कभी शर्ट पहनता है, कभी शेरवानी पहनता है, कभी कोट पहनता है, कभी कुछ पहनता है। और जीवात्मा, जीवात्मा शरीर का त्याग करता है, आत्मा का नहीं, क्योंकि जीवात्मा आत्मा का त्याग कर ही नहीं सकता। शरीर जैसे ही जीर्ण शीर्ण होता है उस वस्त्र की तरह से, वैसे ही जीवात्मा शरीर का त्याग कर देता है और नए शरीर में प्रकट हो जाता है। अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्त मध्यानि भारत अव्यक्त निधनान्येव तत्र का परिदेवना। हे अर्जुन, सभी प्राणी, अर्थात यहां पर प्राणी से तात्पर्य है जीवात्मा से, क्योंकि जीवात्मा जब तक शरीर में नहीं होता तब तक शरीर निर्जीव होता है, जीवन विहीन सजीव नहीं होता। भगवान कहते हैं कि शरीर में आने से पहले सभी प्राणी अप्रकट थे और शरीर छूटने के बाद में एक बार फिर से सभी अप्रकट हो जाएंगे। केवल बीच के समय में ही, अर्थात जन्म से मृत्यु के बीच का जो समय है जिसे हम जीवन कहते हैं, केवल इस समय में ही ये प्राणी अर्थात जीवात्मा प्रकट रहता है। मनुष्य के लिए सभी वस्त्र समान हैं, केवल उनका एक ही काम है, शरीर को ढकना। बावजूद इसके किसी वस्त्र से मनुष्य को अधिक लगाव होता है और किसी वस्त्र से उसे कम लगाव होता है। ठीक इसी तरह से जीवात्मा के लिए सारे खोल, सारी देह, सारी योनियां समान ही हैं, परंतु एक खास अर्थात मनुष्य शरीर से उसे विशेष प्रेम होता है, क्योंकि मनुष्य शरीर में आने के बाद में वो जीवात्मा अपने आप को स्वतंत्र महसूस करता है, उससे उसे प्रेम है। जीवात्मा के माध्यम से मस्तिष्क सोचता है, मन सक्रिय हो जाता है और मन सक्रिय होने के बाद में इंद्रियों को आदेश देता है। और काम कौन करती है? काम करती हैं इंद्रियाँ। वेद ग्रंथों और पुराणों के अनुसार इस सृष्टि के प्राणियों को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहले वे जिनका जन्म योनिज है, अर्थात जो योनि से, गर्भ से जन्म लेते हैं, और दूसरे होते हैं अयोनिज, जिनका जन्म योनि से नहीं होता, जो अयोनिज अर्थात यूँ ही बिना गर्भ धारण किए जन्म ले लेते हैं। और प्राकृतिक अनुसार इन प्राणियों को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है, नभचर, जलचर और थलचर। पद्म पुराण के अनुसार जलज नभ लक्षणी अर्थात जल में रहने वाले प्राणियों की संख्या 9 लाख है। स्थावर लक्ष विंशति अर्थात स्थावर पेड़ पौधे 20 लाख हैं। कृमयो रुद्र संख्यक है अर्थात कृमि, कीड़े मकोड़े, सरीसृप, इनकी संख्या 11 लाख है। पक्षिणाम 10 लक्षणम, पक्षियों की योनियाँ 10 लाख हैं। और त्रंशल लक्षाणी पशु है, पशु जो पशु हैं उनकी संख्या 30 लाख, यानी उनकी योनियाँ 30 लाख प्रकार की बताई गई हैं। चतुर्लक्षाणी मानवः, और जो मनुष्य या मनुष्य की तरह के प्राणी हैं उनकी योनियों की संख्या 4 लाख बताई है पद्म पुराण में। और इस तरह से कुल, कुल योनियों की संख्या 84 लाख बताई गई है, जिनमें मनुष्य योनि को सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। आप यह जानना चाहते हैं ना कि एक मनुष्य अपने जीवन में अनेकों बार पशुवत व्यवहार करता है, अनेकों बार चंचल पक्षियों की तरह व्यवहार करता है, अनेकों बार कीड़े मकोड़ों की तरह व्यवहार करता है, और कई बार, कई बार जड़ योनि के प्राणियों की तरह व्यवहार करता है। आखिर वो ऐसा करता क्यों है? तो आपको इसका उत्तर मिलेगा इस वीडियो में। आगे तो बने रहिए इस वीडियो में आप नरेश के साथ। परबस जीव स्वबस भगवंता, जीव अनेक एक श्रीकंता। अनेक जीव हैं और श्रीकंता अर्थात ब्रह्म एक ही है। अलग-अलग शरीरों में अलग-अलग जीवात्माएँ मौजूद हैं, आत्मा एक ही है और ये एक जीवात्मा एक योनि में एक ही बार नहीं आती। जैसे एक जीवात्मा मैं, मैं नरेश, नरेश मेरी जीवात्मा मेरे शरीर के अंदर केवल एक ही बार मेरी जीवात्मा अर्थात मैं, मैं अहम एक ही बार शरीर मनुष्य का धारण नहीं करूंगा। अनेक बार ऐसा नहीं है कि मनुष्य शरीर धारण करने के बाद कभी किसी और योनि में चले गए, किसी और योनि में चले गए, किसी और योनि में चले गए। पुराण की मान्यता के अनुसार एक जीवात्मा तीस लाख बार, याद रहे, एक जीवात्मा तीस लाख बार स्थावर योनियों में जन्म लेता है, वृक्षों की योनियों में जन्म लेता है। कभी वो पीपल में रहता है, कभी बरगद में रहता है, कभी नीम में रहता है, कभी आम में रहता है। इस तरह से तीस लाख बार पुराण की मान्यता के अनुसार उसे स्थावर योनियों में जन्म लेना होता है। और जब तीस लाख बार का ये चक्र पूरा हो जाता है तो फिर उसे जलचर प्राणियों में नौ लाख बार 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 जन्म लेना होता है, बार बार जन्म लेता लेना होता है। कभी मगरमच्छ बनता है, कभी मछली बनता है, कभी कुछ और बनता है, कभी कुछ और बनता है। दस लाख बार कृमि योनियों में, अर्थात कीड़े मकोड़ों की योनियों में दस लाख बार उसे जन्म लेना पड़ता है और ग्यारह लाख बार उसे पक्षियों की योनियों में जन्म लेना होता है। इनके बाद उसे बीस लाख बार पशु योनियों में बार बार प्रकट होना पड़ता है, बार बार अप्रकट होना पड़ता है, बार बार प्रकट होना पड़ता है, बार बार अप्रकट होना पड़ता है। और उसके बाद में गाय योनि में आता है। गाय योनि में आने के उपरांत फिर उसे मनुष्य योनि मिलती है और वो मिलती है, वो बार बार मनुष्य बनकर के पैदा होता है, बार बार मनुष्य बनकर के पैदा होता है। और उससे पहले वो जिन अन्य योनि में रहा, वो उनके स्वभाव उस जीवात्मा के मन में जो अदृश्य रूप में होता है, जो दिखता नहीं है, लगातार संचित रहते हैं। इसलिए उन योनियों में बना उसका स्वभाव इस मनुष्य जीवन में भी उस पर कभी-कभी हावी हो जाता है। इसलिए एक मनुष्य कभी पशुवत व्यवहार करता है, कभी चंचल व्यवहार करता है, कभी गंभीर हो जाता है और कभी बिल्कुल जड़वत हो जाता है। ये संस्कार, ये स्वभाव लगातार उसके साथ बने रहते हैं, लगातार उसके साथ बने रहते हैं। इस तरह से ये चौरासी लाख योनियों का क्रम, ये चौरासी लाख योनियों का क्रम लगातार चलता रहता है उसके मनुष्य जन्म में किए हुए कर्मों के कारण, केवल और केवल मनुष्य जन्म में किए हुए कर्मों के कारण। तो लख चौरासी योनियों के इस क्रम को चाहे कोई माने या ना माने, परंतु ग्रंथ तो ऐसा ही कहते हैं। और मैं अपनी बात करूं तो मैं भी ऐसा ही मानता हूं। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद ये योनियों का क्रम और बार-बार जन्म मरण लेना और एक मनुष्य अलग-अलग स्वभाव के क्यों होते हैं, ये सारे का सारा भेद आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और इसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। अभी शेयर कर दीजिए। चैनल पर यदि नए हैं और आप इसी तरह के वीडियो लगातार देखना चाहते हैं तो इस चैनल Yehi Hai Such को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यह मेरी आपसे प्रार्थना है। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन नमस्कार।